अब इसके बाद हम लोग abscisic acid में, क्योंकि abscisic acid का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है Stomata Closing में, हम्म, तो इसका हम लोग देखेंगे और ABA Signaling कैसे करता है वो, और साथ में फिर इसके फिजियोलॉजिकल। तो सबसे पहले यहाँ पे एक डायग्राम आप देख रहे हैं और इस डायग्राम में लिखा हुआ है कि Redistribution of ABA in the leaf resulting from alkalization of, of the xylem sap during the water stress। क्योंकि इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आ, जो, आ, मीन्स कि जब स्ट्रेस होता है, वाटर स्ट्रेस होता है, तो ये जो एसिड हो, abscisic acid है उसका फॉर्मेशन होने लगता है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे, अ, जब वाटर स्ट्रेस वाली कंडीशन है तो जो ये वाली पोर्शन आप देख रहे हैं इतना, यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, इतना हाफ, ये वाला जो पोर्शन है ये यहाँ पे लिखा हुआ वाटर स्ट्रेस वाली कंडीशन है, और ये वाला पोर्शन होता है ये है जहाँ पे वाटर की कंडीशन वेल वाटर्ड कंडीशन है। तो जब, जब वेल वाटर्ड कंडीशन होती है तो वहाँ पे पीएच उस समय जो, अ, सैप होता है उसका जो पीएच होता है वो 6.3 होता है, हम्म? क्योंकि देखिए वाटर अच्छे से मिल रहा है, फोटोसिंथेसिस चलेगी, है ना। और यहाँ पे जब वाटर स्ट्रेस वाली कंडीशन होती है तो उस समय पीएच स्लाइटली अल्कलाइन होने लगता है, ठीक है, पीएच स्लाइटली अल्कलाइन होता है। Stress induced alkalization of apoplast, ये सेल्स आप देख रहे हैं, सेल्स के बीच में क्या हो रहा है, क्योंकि स्ट्रेस आया है तो स्ट्रेस की कंडीशन में एपोप्लास्ट का पीएच लो, मतलब कि एसिडिक पीएच मेंटेन नहीं रह पाता है, उस समय पीएच स्लाइटली, अ, कैसा होने लगता है, अल्कलाइन होने लगता है। Favours formation of dissociated form of abscisic acid. और आपको पता है कि abscisic acid दो फॉर्म में रह सकता है, एक इस फॉर्म में और एक इस फॉर्म में, ठीक है। तो जब पीएच क्या होता है कि जब पीएच अल्कलाइन कंडीशन में, मतलब कि 7.2 पीएच पे क्या होगा, जब अल्कलाइन मतलब ये, ये 7.2 भले लिखा है, इसको फिजियोलॉजिकल मत सोचिएगा, ये अल्कलाइन पीएच की तरफ शिफ्टिंग हो रही है, क्योंकि यहाँ पे एपोप्लास्ट में पीएच कैसा रहता है, एकदम एसिडिक होता है, ठीक है। सेल वॉल की एरिया की साइड में पीएच कैसा होता है, एसिडिक होता है, लेकिन जब स्ट्रेस होता है तो उस समय पीएच अल्कलाइन होने लगता है। और पीएच अल्कलाइन होने की वजह से क्या होता है कि जब अल्कलाइन होगा पीएच, वहां पे H plus ion के कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाएंगे, तो abscisic acid इस फॉर्म में रहेगा, ठीक है, इस फॉर्म में रहने लगता है। अब ABA माइनस के फॉर्म में है, तो ABA माइनस के जब फॉर्म में होता है तो आपको पता है कि क्योंकि हमने आपको auxin बताया, तो auxin में जब auxin आई ए ए माइनस के फॉर्म में रहता है तो उसके लिए कैरियर चाहिए होते हैं, पिन प्रोटीन, तभी वह ट्रांसपोर्ट हो पाता है। और अगर सिंपल मेम्ब्रेन से डिफ्यूज करना हो तो फिर ये वाला फॉर्म होगा। ठीक ऐसे ही जब ये वाला फॉर्म ज्यादा बनने लगेगा वाटर स्ट्रेस की कंडीशन में, तो देखिए क्या ABA minus which does not readily cross the membrane, hence less ABA enter the mesophyll cells and more reaches to guard cell via transpiration stream. आप समझिए कि किस तरीके से पहले तो आपको ये पता है कि ABA के थ्रू Stomata Close होते हैं, ठीक। तो ABA पहले स्टोमेटा गार्ड सेल के पास पहुँचे तो तब तो वो सिग्नलिंग करेगा, तो पहले पहुंचेगा कैसे? क्या होता है कि जब एपोप्लास्ट, जब एपोप्ला, जब वाटर स्ट्रेस होता है तो एपोप्लास्ट का पीएच स्लाइटली अल्कलाइन होने लगता है। जब पीएच अल्कलाइन होने लगता है तो abscisic acid इस फॉर्म में ना रह के इस फॉर्म में होता है। तो जब इस फॉर्म में होगा तो वो सेल टू सेल नहीं जा पाएगा, क्योंकि सेल मेम्ब्रेन में जाने के लिए जब ये फॉर्म होगा तो इजीली जा पाएगा, या फिर इसके पास कोई कैरियर हो, तो abscisic acid के लिए कोई कैरियर तो होते नहीं है, तो इसी फॉर्म में जा सकता है। तो जब ये इस फॉर्म में ज़्यादा चेंज हो जाएगा तो ये सेल्स के बीच में ये नहीं ट्रांसपोर्ट होगा। जब सेल्स के बीच में ट्रांसपोर्ट नहीं होगा तो ये कहीं तो जाएगा। तो ये क्या करता है, जाइलम के थ्रू कहाँ पे पहुँच जाता है, यहाँ पे गार्ड सेल में पहुँच जाता है, ठीक है, गार्ड सेल में पहुँच जाता है। जब गार्ड सेल में पहुंचेगा तो अब आगे ये सिग्नलिंग करेगा कैसे, वो हम लोग अभी आगे देखेंगे। यहाँ तक पहुँचना पहले प्राइमरी टारगेट था, वो यहाँ तक पहुँच गया है। अब ये सिग्नलिंग करके स्टोमेटा को क्लोज कराएगा। जब Stomata Close होंगे तो ट्रांसपिरेशन नहीं होगा, जब ट्रांसपिरेशन नहीं होगा तो वाटर का लॉस कम होगा। तो इसीलिए जब वाटर स्ट्रेस होता है तो उस समय abscisic acid ज़्यादा बनता है, जिससे कि वाटर स्ट्रेस को ओवरकम किया जाए। अगर abscisic acid ये देखिए यहाँ पे है, अगर अगर नॉर्मल कंडीशन है तो उस कंडीशन में abscisic acid एक सेल से दूसरे सेल्स में ट्रांसपोर्ट हो जाएगा, ठीक, क्योंकि abscisic acid किस फॉर्म में है, ABA H के फॉर्म में है, क्योंकि पीएच कैसा है, पीएच लो है। लेकिन जब पीएच स्लाइटली हाई होता है, मीन्स कि अल्कलाइन पीएच होता है, हाइड्रोजन आयन के कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाते हैं, तो abscisic acid इस फॉर्म में रहता है। जब ये इस फॉर्म में रहता है तो ये सेल टू सेल नहीं जा पाता है, तो ये क्या करता है कि जो abscisic acid है वो गार्ड सेल के पास या स्टोमेटा के पास पहुंचता है, वहां पहुंच के अब ये सिग्नलिंग कराएगा, ठीक। अब क्योंकि इसका काम स्टोमेटा को क्लोज कराना है, तो एक ब्रीफ में आप देख लीजिए कि Stomata Open कैसे होते हैं। आपको पता है कि Stomata Open होने के लिए क्या होता है कि डे टाइम में फोटोसिंथेसिस चलता है, फोटोसिंथेसिस होता है तो स्टार्च बनता है, उसके लिए रॉ मटेरियल क्या है कि लाइट है ही डे टाइम में, CO2 मिलता है, वाटर होता है, क्लोरोप्लास्ट होना चाहिए, और ये फोटोसिंथेसिस करेंगे। जब फोटोसिंथेसिस होता है तो स्टार्च बनता है, ठीक है, स्टार्च बन गया। स्टार्च बनता है तो स्टार्च किसमें चेंज होता है, मैलिक एसिड में चेंज होता है। मैलिक एसिड में जब चेंज होता है तो मैलेट और H प्लस आयन में ये डिग्रेड होता है, ठीक है, मतलब आयनाइज होता है, सॉरी आयनाइज होता है। जब ये इसमें आयनाइज होता है तो फिर क्या होता है कि आ, क्या करता है कि गार्ड सेल में जब ये आयनाइज होता है तो हमने आपको पूरा ट्रांसपोर्ट क्रिप्टोक्रोम में बताया था कि H plus are transported out of guard cell और K plus ion are taken in guard cell, और K plus आयन अंदर आने लगते हैं। K प्लस आयन को बैलेंस करने के लिए क्लोराइड आयन भी आते हैं। तो यहाँ पे जो ये गार्ड सेल दिख रही है और ये सब्सिडरी सेल्स है, गार्ड सेल में क्या हो जाएगा कि बहुत ज़्यादा K प्लस और मीन्स की सॉल्यूट पोटेंशियल बढ़ जाएगा, ऑस्मोटिक पोटेंशियल बढ़ जाएगा, किसकी वजह से, K प्लस और क्लोराइड आयन की वजह से।
जब यहाँ का सॉल्यूट पोटेंशियल बहुत बढ़ जाएगा तो वाटर सब्सिडरी सेल से यहाँ पे आता है और Stomata Open हो जाता है। ये ओपन की कंडीशन है। तो अब क्लोज की कंडीशन में क्या होगा? क्लोज की कंडीशन में कुछ ऐसा किया जाए कि एक तो पहली कंडीशन कि जो यहाँ पे सॉल्यूट अगर Stomata Open कंडीशन में है तो जो यहाँ पे सॉल्यूट प्रेजेंट है, जो यहाँ पे सॉल्यूट प्रेजेंट है, पहले तो इसको बाहर कर दिया जाए, एक ये हो, और दूसरा सॉल्यूट बाहर से अंदर भी ना आने पाए। ये दो कंडीशन होंगी तभी Stomata close होगा। तो अब ये abscisic acid कैसे ये काम करता है, ठीक है, अब हम लोग ये देखें। क्लोज करने का बेसिक आइडिया क्या है कि आपको ये देखना है कि गार्ड सेल में किसी भी तरीके से के प्लस आयन और क्लोराइड आयन का कॉन्सेंट्रेशन घट जाए। जब इसका कॉन्सेंट्रेशन घट जाएगा तो यहाँ का ऑस्मोटिक पोटेंशियल कम होगा। जब कम होगा तो फिर क्या होगा कि वाटर पोटेंशियल बढ़ जाएगा और फिर वाटर इधर का ऑस्मोटिक पोटेंशियल बढ़ेगा तो वाटर इधर से बाहर जाने लगेगा, और जैसे ही वाटर बाहर जाएगा तो जो ये टर्जिड हो गई थी सेल वो सब क्या हो जाएंगी, वो मीन्स की फ्लैसिड हो जाएंगी और Stomata close हो जाएगा। तो अब ये, अब ये abscisic acid पहुंचा कैसे, हमने इस वाले मैकेनिज्म से देख लिया कि abscisic acid गार्ड सेल के पास पहुंचा कैसे। अब इसके बाद अब आगे ये गार्ड सेल पे जाके क्या कर रहा है, यहाँ पे ये डायग्राम में दिखाया गया है कि ये गार्ड सेल का स्ट्रक्चर बना हुआ, गार्ड सेल के पास ये क्या है, ABA रिसेप्टर है, ठीक है। गार्ड सेल के पास क्या है, ये है ABA रिसेप्टर। अब पहुंच तो चुका ही है। अब ABA ने इससे बाइंड किया, जब ये ABA से बाइंड करता है तो ये क्या करता है, एक IP3 को एक्टिव कराता है, एक मॉलिक्यूल होता है साइक्लिक एडीपी राइबोज को एक्टिव कराता है, ठीक है, और कुछ ROS को भी एक्टिव कराता है, ठीक है, रॉस को, ठीक है, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज को भी एक्टिव कराता है। या आप यहाँ भी देख सकते हैं सेम चीज को, मतलब इधर से भी दिखाया गया है और इधर से भी दिखाया गया। देखिए यहाँ भी वन लिखा हुआ है, यहाँ भी वन लिखा हुआ है, सेम प्रोसीजर। भाई गार्ड सेल इस तरह का स्ट्रक्चर है तो इधर से भी वर्क हो सकता है, इधर से भी। तो एक यहाँ पे दिखाया गया कि IP3 और साइक्लिक एडीपी राइबोज एक्टिव होता है, और दूसरी तरफ यहाँ पे दिखाया गया कि जैसे ही ABA रिसेप्टर्स, ये भी रिसेप्टर ही है, रिसेप्टर से बाइंड करेगा तो रॉस क्या होता है, रॉस बनने लगता है, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज। और रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज कौन होती है, हाइड्रोजन परऑक्साइड या फ्री सुपर ऑक्साइड, ये सारे बनने लगे। क्योंकि वो प्लांट क्या है, स्ट्रेस में है। जब कोई भी प्लांट स्ट्रेस में या कोई एनिमल भी स्ट्रेस में है तो उस कंडीशन में क्या होता है, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज बनती हैं। तो इसीलिए यहाँ पे रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज बन रही। तो जैसे ही ABA यहाँ पे पहुंचा गार्ड सेल में ट्रांसपोर्ट के थ्रू, और इसके बाद फिर क्या हुआ कि यहाँ पे रिसेप्टर से बाइंड किया। जब ये रिसेप्टर से बाइंड करता है तो आरओएस बनने लगता है। अब जब ये आरओएस बनने लगता है तो ये क्या करता है कि ये जो यहाँ पे आपको कैल्शियम आयन चैनल दिख रहा है इसको खोल देता है, और यहाँ पे कैल्शियम आयन आ, आ, मतलब बाहर से, मतलब जो भी यहाँ पे बाहर सब्सिडरी सेल्स होंगी ना, यहाँ से कैल्शियम आयन अंदर आएगा। तो एक मैकेनिज्म ये हो, तो कैल्शियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन क्या हो गया, बढ़ गया, मतलब कहाँ पे, गार्ड सेल में कैल्शियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ गया। जब कैल्शियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता है तो ये क्या करता है कि इस चैनल को एक्टिवेट कर देता है। किस चैनल को, क्लोराइड आयन चैनल को। तो क्लोराइड आयन चैनल का क्या हो गया कि एक्टिवेशन होने से क्लोराइड आयन चैनल, जो क्लोराइड अंदर कहाँ पे थे, गार्ड सेल में थे, वो बाहर जाने लगे। दूसरी तरफ क्या होता है कि जब ये जाते हैं तो साथ में ये भी जाता है, पोटेशियम आयन भी बाहर जाने लगा। ठीक, तो एक मैकेनिज्म तो ये हुआ। तो जब तक ABA रिसेप्टर से बाइंड नहीं करता तब तक आरओएस नहीं बनता। जब आरओएस बना तो कैल्शियम आयन चैनल खुला, जब कैल्शियम आयन चैनल खुला तो इंटरनल कैल्शियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा, बढ़ने की वजह से इसने क्लोराइड आयन को जो ये चैनल था ये खोला और ये बाहर जाने लगे, उसके साथ साथ पोटेशियम आयन भी बाहर जाने लगे। तो इस तरह से देखा क्लोराइड आयन और पोटेशियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन घट रहा है, तो एक मैकेनिज्म ये किया। दूसरा क्या होता है, जो ऑसिलेट हो गया कैल्शियम आयन, मतलब कैल्शियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा है, और जब ये बढ़ता है तो उसके साथ साथ क्या करता है कि जो वैक्यूल होती है, ऑसिलेटेड कैल्शियम आयन है, ये फर्दर कैल्शियम आयन को और बढ़ाने लगता है। वैक्यूल में आपको पता है ना कैल्शियम आयन स्टोर फॉर्म में रहते हैं, तो और निकलने लगता है, तो कैल्शियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन और बढ़ जाता है, और बढ़ता है तो ये जो इन प्लस चैनल है, मतलब ये तो आउट चैनल था, तो आउट चैनल तो खोला, अच्छा किया, ठीक है, बाहर चले गए, क्लोराइड आयन भी चले गए और पोटेशियम आयन भी चले गए, और अगर अंदर आने वाला चैनल है उसको भी इनहिबिट कर दिया गया इसी कैल्शियम आयन के बढ़ने, बढ़े हुए कॉन्सेंट्रेशन से। तो एक मैकेनिज्म तो ये हुआ। दूसरा मैकेनिज्म क्या होता है कि जो ABA जैसे ही रिसेप्टर से बाइंड करता है, आईपी थ्री पाथवे एक्टिवेट हो जाता है। आईपी थ्री पाथवे जब एक्टिवेट होता है तो आपको पता है कि वैक्यूल में जो टोनोप्लास्ट में कैल्शियम आयन चैनल होते हैं वो खुल जाते हैं, तो यहाँ पे कैल्शियम आयन चैनल खुल गए, फिर से फर्दर कैल्शियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन, मतलब कैल्शियम आयन बाहर निकलने लगे, बाहर निकले तो कैल्शियम आयन बढ़े, बढ़ने की वजह से फिर क्या हुआ कि यहाँ पे जो प्रो, प्रो, प्रोटॉन एटीपेस पंप है वो भी इनहिबिट हो गया। हाँ, पीएच भी इंक्रीज हो गया, क्योंकि जब कैल्शियम आयन इसके अंदर बहुत सारा आएगा तो अल्कलाइन पीएच होगा, पीएच इंक्रीज कर जाएगा, और ये इंक्रीज पीएच और कैल्शियम आयन ये भी क्या करेंगे, प्रोटॉन पंप को भी इनहिबिट कर देंगे। तो इस तरह से आप क्या देख रहे हैं कि ऑलमोस्ट यहाँ के अंदर में जो भी क्लोराइड आयन या पोटेशियम आयन थे वो भी बाहर निकल गए, जो अंदर आने वाले थे वो भी उन, वो भी ब्लॉक हो गए। तो अब यहाँ पे क्या होगा, क्लोराइड आयन और आ, ये क्लोराइड आयन और पोटेशियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन गार्ड सेल में एकदम लो हो जाएगा। जब इसका कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाएगा तो मीन्स कि ऑस्मोटिक पोटेंशियल कम हो गया। जब ऑस्मोटिक पोटेंशियल कम होगा तो यहाँ पे जो वाटर होगा, क्योंकि अब यहाँ का अगर ऑस्मोटिक पोटेंशियल कम है तो जाहिर सी बात है कि सब्सिडरी सेल्स का ऑस्मोटिक पोटेंशियल बढ़ गया होगा। जब सब्सिडरी सेल का ऑस्मोटिक पोटेंशियल बढ़ा होगा तो अब वाटर पोटेंशियल की टेंडेंसी क्या होती है, हाई से लो की तरफ जाना। तो अभी यहाँ पे वाटर पोटेंशियल ज़्यादा हो गया, अब यहाँ से क्या होगा कि वाटर बाहर जाएगा, और जब बाहर वाटर जाने लगेगा तो इससे क्या हो जाएगा, इससे ये होगा तो सेल्स फ्लैसिड कर जाएंगी।
यहाँ पे ये पूरे जो यहाँ पे आप वन टू थ्री नंबर देख रहे हैं और उसी के हिसाब से यहाँ पे स्टेप लिखा है ABA bind to receptor, ABA receptor से बाइंड करता है। ABA binding induces the formation of reactive oxygen species which activate plasma membrane calcium ion channel. तो इस तरीके से कैल्शियम आयन चैनल खुलता है। ABA increase the level of cyclic ADP ribose IP3 which activate additional calcium ion channel जो कि टोनोप्लास्ट पे होता है। तो पहले तो देखिए यहाँ पे आ, क्या ये टोनोप्लास्ट का भी एडिशनली खुल गया। सबसे पहले ABA जब एक्टिवेट होता है आरओएस के थ्रू, जो इस मेम्ब्रेन पर कैल्शियम आयन चैनल वो खोला, फिर एडिशनली इनकी इनकी वजह से ये जो टोनोप्लास्ट पे है वो भी खुल गया, ठीक है। तो कैल्शियम आयन किसी भी तरीके से इंट्रासेलुलर मतलब कि जो गार्ड सेल है उसके अंदर का कैल्शियम आयन का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाया जाता है। जब influx of calcium ion initiate intracellular calcium oscillation and promote the further release of calcium ion, जब कैल्शियम आयन थोड़ा सा बढ़ता है तो वो फर्दर ऑसिलेट करके और ज्यादा एक्सेस में खुल, ये जो चैनल है इसको खोल के और कैल्शियम आयन बाहर आने लगते हैं। हम्म, इसके बाद फिर क्या होता है, the rise in intracellular calcium ion block the K plus in channel, ठीक है, के प्लस इन चैनल को क्या करा, ब्लॉक करा, तो इन चैनल ब्लॉक हुआ पहले। फिर this rise in intracellular calcium ion promote the opening of chloride out channel, out channel को क्या करा, ओपन करा, तो इन वाले ब्लॉक हो गए, आउट वाले को ओपन कर दिया जिससे कि बाहर निकल जाए। और फिर क्या होगा, causing the plasma membrane depolarize membrane हो जाएगी। The plasma membrane proton pump is inhibited by ABA induced increase in cytosolic calcium and rise in pH, further depolarization of membrane and membrane depolarization activate K plus out channel and K plus and anion be released across the plasma membrane vacuole. ठीक, तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि जो यहाँ पे देखिए पंप, जो यहाँ पे एटीपेस पंप आप देख रहे हैं, ये भी इनहिबिट हो गया। ये जब ये इनहिबिट होता है तो ये मेम्ब्रेन को और डीपोलराइज करा देता है। ठीक, जब मेम्ब्रेन डीपोलराइज हो जाएगी तो जो आउट चैनल है वो खुलने लगते हैं। ठीक, तो इस तरीके से पूरा का पूरा ABA की सिग्नलिंग देखते हैं। अभी क्या है कि आपको पता है कि जब ज़्यादातर ये ABA क्या है, जब स्ट्रेस कंडीशन होती है तो उसी कंडीशन में ये ABA बनता है और वो हेल्प करता है। अब मान लीजिए कि अभी कोई स्ट्रेस कंडीशन नहीं, मान लीजिए इसकी ये नॉन स्ट्रेस कंडीशन है, ये नॉन स्ट्रेस कंडीशन है, तो उस समय ABA क्या होगा, नहीं होगा, क्योंकि भाई जब स्ट्रेस ही नहीं तो ABA की जरूरत ही क्या है। तो ABA और एक ये पी पी टू सी क्या है, ये एक फॉस्फेटेज है। ये क्या है, एक फॉस्फेटेज, ये क्या है, एक फॉस्फेटेज है। ये फॉस्फेटेज इनहिबिट करता है S N R K two, जो कि एक काइनेज है। क्या करता है, पी पी टू, क्योंकि फॉस्फेटेज है तो फॉस्फेटेज का काम क्या है, फॉस्फेट ग्रुप को रिमूव करना, तो एस एन आर के टू पे से ये फॉस्फेट ग्रुप को रिमूव करा देता है। तो जब ये रिमूव हो जाएगा तो ये काइनेज क्या होता है, इनएक्टिव फॉर्म में रहता है, ठीक, क्योंकि अभी ABA Signaling चल नहीं रही है। तो फॉस्फेटेज क्या करता है, पी पी टू फॉस्फेटेज क्या करता है, एस एन आर के टू से फॉस्फेट ग्रुप रिमूव करा देता है। ये एक काइनेज होता है और ये फिर इनएक्टिव फॉर्म में रहता है, काइनेज इनएक्टिव फॉर्म में रहा। अब तो अब ये रिसेप्टर तो है, लेकिन अभी क्योंकि ABA ही नहीं तो रिसेप्टर बाइंड कर नहीं रहा है, ठीक। अब इसके बाद तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि अब यहाँ पे ये abscisic acid बाइंडिंग फैक्टर है, ठीक, या इसको देखिए इसका नाम हम लोग देख लेते हैं A B R E, A B A responsive element, ठीक है, A B A, A B A responsive element, ठीक, यहाँ पे लिखा है A B A response element, A B R E, ठीक। और इसके बाद ए बी एफ का नाम, ये जो ए बी एफ इसका नाम है A B A response element binding factor. तो ये एक क्या है, A B A response element है, मतलब ये जो डीएनए है, डीएनए में एक एलिमेंट है जिसका नाम है ABA रिस्पॉन्स एलिमेंट, और इस ABA रिस्पॉन्स एलिमेंट से कौन बाइंड करता है, एबीएफ बाइंड करता है। एबीएफ का नाम क्या है, ABA response element binding factor है। ये एक फैक्टर है और ये जीन का एक पार्ट है, एक एलिमेंट है, तो इससे ये बाइंड करता है। जब ये बाइंड करता है तभी क्या होता है कि बाइंड करेगा और जब इसको फॉस्फोराइलेट कराया जाएगा एबीएफ को, तब ये ट्रांसक्रिप्शन होता है। क्योंकि अभी ABA है ही नहीं तो क्या होता है कि ये इनएक्टिव फॉर्म में रहता है। जब ये इनएक्टिव फॉर्म में रहता है तो ये इसको फॉस्फोराइलेट नहीं करा पाता है। जब फॉस्फोराइलेट नहीं कर पा, करा पाता है तो ये इस पर बाइंड भी नहीं कर पाता और ट्रांसक्रिप्शन नहीं होता। अब इसके बाद क्या हुआ, abscisic acid क्या हुआ कि प्रेजेंट, जैसे स्ट्रेस कंडीशन आई, अब सपोज कि स्ट्रेस कंडीशन आ गई तो स्ट्रेस रिस्पॉन्सिव जीन एक्टिव होंगे ना, जैसे कि हमने बताया कि abscisic acid की वजह से बहुत सारे ऐसे मेटाबोलाइट्स मॉलिक्यूल्स बनने लगते हैं जो कि प्लांट को स्ट्रेस से बचाते हैं, तो कुछ ऐसे मॉलिक्यूल बनने हैं। तो अब ऐसे मॉलिक्यूल बनने के लिए वही जीन को एक्टिव होना पड़ेगा। तो क्या होता है कि अब ABA बना स्ट्रेस कंडीशन में, ये क्या करता है, ये क्या करता है कि ABA रिसेप्टर से बाइंड करता है, ये ब्लू कलर के रिसेप्टर से बाइंड किया, रिसेप्टर से ABA बाइंड करने के बाद पीपी टू से बाइंड कर लेता है, ये एक फॉस्फेटेज है, इससे बाइंड कर लिया। अब ये क्या करेगा, ये फॉस्फेटेज इसका फॉस्फेट ग्रुप रिमूव नहीं कर पाएगा, ठीक है, इसका फॉस्फेट ग्रुप रिमूव नहीं कर पाएगा, तो ये जो S N R K two kinase है ये इसको, ये एक्टिव फॉर्म में हो गया। जब ये एक्टिव फॉर्म में है तो ये इस पर फॉस्फेट ग्रुप लगा देगा, किस पे, एबीएफ पे। जब एबीएफ पे फॉस्फेट ग्रुप लग जाएगा तो ये इस पर बाइंड करके ट्रांसक्रिप्शन करा पाएगा और इस तरीके से ABA रिस्पॉन्सिव जीन एक्टिव हो जाएंगे और सिग्नलिंग चलने लगेगी। तो यही इसकी सिग्नलिंग है। हम्म। तो देखिए जैसे इन एब्सेंस ऑफ ABA, जब ABA नहीं है, जो फॉस्फेटेज है, phosphatase interact with S N R K two kinases to inhibit their autophosphorylation activity and activation, inhibit कर देता है। In presence of ABA inhibition of P P two phosphatase by ABA receptor complex, इसने इसको इनहिबिट करके रखा है पीपी टू को, and result phosphorylation and activation of S N R K two, ये एक्टिव हो जाता है। जब ये एक्टिव होता है तो ये क्या करता है कि आप फॉस्फेट को यहाँ पे ट्रांसफॉस्फोराइलेशन कर देता है यहाँ पे, और इस तरह से फिर ABA रिस्पॉन्सिव जीन एक्टिव हो जाता है और ये ABA की सिग्नलिंग होती है, ठीक। अब इसके बाद ABA का अगर हम देखें तो वो क्या-क्या चीज़ें कर सकता है, ABA का क्या-क्या फंक्शन है। ABA induces gene that protect from desiccation damage. अब देखिए क्या होता है कि जब सीड डेवलपमेंट होता है तो सीड डेवलपमेंट में डेसिकेशन होता है। डेसिकेशन का मतलब कि रिमूवल ऑफ वाटर, ठीक है। तो अब डेसिकेशन, डेसिकेशन का मतलब ऐसा नहीं कि जैसे अगर आप धूप में कोई चीज़ सुखा रहे हैं तो वो उसको प्रॉपर डेसिकेशन नहीं कहेंगे, लेकिन अगर वो प्लांट में हो रहा है तो वो एक ग्रेजुअल डिप्लीशन ऑफ वाटर होता है, मतलब धीरे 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 करके सीड ड्राई करता है, तो उसको कहते हैं डेसिकेशन। वो सिस्टमेटिक रिमूवल होता है वाटर का। अब ये ABA जब, क्योंकि डेवलपिंग सीड में ABA होता है, जिससे कि क्या होता है कि धीरे धीरे करके सीड ड्राइंग की तरफ जाता है, तो ABA वहाँ पे प्रेजेंट होता है। तो ABA का फंक्शन क्या है? ABA मतलब सीड अगर आ, पूरा वाटर हटा दे या अगर उसकी ड्राइंग की वजह से उसकी वैल्यूज और प्रॉपर्टीज खत्म हो जाए तो ये तो अच्छी बात नहीं है ना। तो क्या करता है ABA, क्या क्या चीज कर सकता है, फंक्शंस क्या करता है? हीट शॉक प्रोटीन या लेट एम्ब्रियोनिक एबंडेंट प्रोटीन एक होती है, लेट एम्ब्रियोनिक एबंडेंट प्रोटीन, ये सब स्टोर हो जाती हैं किसमें, जो ड्राइंग सीड या जो डेवलपिंग सीड होता है, तो ये सब वाटर को सेव करके रखती हैं। हीट शॉक प्रोटीन बन जाती है, ये सब कौन बनवा रहा है, ABA बना रहा है। Movement of water and ions, aquaporins, ion channel का भी काम करता है कुछ केसेस में। हम्म, अगर वाटर स्ट्रेस हो गया तो उस समय प्लांट को किसी भी तरीके से क्या किया जाए कि उसमें वाटर को पहुंचाया जाए प्लांट में, तो कुछ ऐसा ABA करता है कि जिससे कि वाटर और आयन मतलब एक्वापोरिन या आयन चैनल खोल दे जिससे वाटर का मूवमेंट बढ़ जाए। ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस डिफेंस में कुछ ऐसे एंजाइम, जब स्ट्रेस आया प्लांट में तो उस समय ABA, अ, क्या करेगा कि परऑक्सीडेज, एसओडी वगैरह को बनाने लगेगा। जैसे एसओडी का काम क्या होता है कि जो रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज होती है सुपर ऑक्साइड, उसको चेंज कर देता है एस टू ओ टू में, ठीक है। तो ये एसओडी का काम है, तो एसओडी बनेगा। भाई अगर प्लांट में स्ट्रेस आ गया, बहुत सारा आरओएस बन रहा है, तो उस समय ABA क्या कराता है कि कुछ ऐसे एंजाइम बनवाने लगता है जिससे कि वो जो स्ट्रेस है वो कम हो पाए। तो आरओएस अगर ये फ्री रेडी सॉरी सुपर ऑक्साइड है तो इसको इसमें चेंज कर दिया, ये भी, ये भी एसओडी के उसमें ही मतलब रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज की कैटेगरी में आता है, लेकिन ये इससे लेस हार्मफुल है। फिर इसके बाद पेरोक्सीडेज या कैटालेज का काम क्या होता है कि इससे इसको वाटर और ऑक्सीजन में चेंज कर देना। तो इस तरीके से ये रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीसीज किसमें चेंज होगी, वाटर और ऑक्सीजन में चेंज हो गई। तो ये काम करना। ऑस्मो प्रोटेक्टेंट को बनाना, मतलब कि जिससे कि प्लांट में या सीड में क्या किया जाए कि ज़्यादा से ज़्यादा पानी को रिटेन किया जाए। जैसे स्ट्रेस कंडीशन आई तो उस समय abscisic acid क्या करेगा, प्लांट के अंदर sugar molecule, proline, glycine, betaine ये सब बनाने लगेगा, जिससे क्या हो कि ये सब मॉलिक्यूल कैसे होते हैं, ऑस्मोटिक टाइप के होते हैं ना, तो इसमें क्या होता है कि इससे प्लांट के अंदर का ऑस्मोटिक पोटेंशियल बढ़ेगा और जो प्लांट होगा वो ज़्यादा से ज़्यादा वाटर को अपने अंदर रिटेन करके रखेगा। तो ये सारा फंक्शन कौन करा रहा है, abscisic acid करा रहा है। हम्म?
अब इसके हम लोग physiological role main one by one देख लेते हैं। इनिबिशन ऑफ सीड जर्मिनेशन, ठीक है, seed growth and seed, uh, bud growth, ठीक है। तो आपको जैसे पता है कि ये तो बड डॉर्मेंसी को प्रमोट करता है, तो inhibition of seed germination, seed growth, bud growth. Exogenous ABA inhibit germination of most dormant, most dormant seed. ABA also inhibit water uptake in germinating seed. तो एक्सोजीनस अगर हम ABA को अप्लाई कर दें तो ये क्या करता है, इनहिबिट करता है जर्मिनेशन को नॉन डॉर्मेंट सीड में। हम्म? ABA also inhibit water uptake in germinating seed. भाई जो जर्मिनेटिंग सीड है, क्योंकि जर्मिनेटिंग सीड में क्या होता है, जिब्रेलिक एसिड होता है, और जिब्रेलिक एसिड एगोनिस्ट मॉलिक्यूल कौन है, abscisic acid है। तो अगर जिब्रेलिक एसिड तो सीड को जर्मिनेट करने में हेल्प करता है और abscisic acid जस्ट उसका अपोजिट करता है, तो इसका मतलब कि ABA also inhibit water uptake in germinating seed, ABA act opposite to growth stimulatory effect. अब जितने भी ग्रोथ स्टिमुलेटरी इफेक्ट हैं डिफरेंट ग्रोथ प्रमोटर हार्मोन के, जैसे कि जिब्रेलिक एसिड, साइटोकाइनिन, ये सब क्या है, auxin, ये सब ग्रोथ प्रमोटर हार्मोन है। auxin, जिब्रेलिक एसिड, साइटोकाइनिन, ये क्या है, ग्रोथ प्रमोटर हार्मोन है। तो इनके स्टिमुलेटरी इफेक्ट को क्या करता है, अपोजिट काम करता है, इसके अपोजिट काम करता है abscisic acid. Abscisic acid is specific antagonist of gibberellic acid. Gibberellic acid का क्या होता है, एंटागोनिस्ट शो करता है। ABA also known as anti gibberellin, इसको ABA को हम लोग क्या बोलते हैं, एंटी जिब्रेलिन बोलते हैं, क्योंकि जिब्रेलिक एसिड के अपोजिट वर्क करता है। फिर इसके बाद डॉर्मेंसी, तो सीड जर्मिनेशन को इनहिबिट करेगा तो किससे, इससे ये बात निकल के आ रही है कि वो डॉर्मेंसी को प्रमोट करेगा। Induces dormancy of seed and bud. ABA inhibit sprouting of potato, क्योंकि देखिए जब पोटैटो है उसमें स्टार्च के फॉर्म में स्टोरेज मटेरियल है, वो ग्लूकोज में चेंज होगा, तो फिर इसके बाद वो क्या करता है, स्प्राउटिंग करने लगता है। तो ABA क्या करता है, ABA इनहिबिट करता है स्प्राउटिंग को, जैसे पोटैटो में, ऐसा हमने आपको auxin में भी बताया था, ठीक। It also inhibit seed germination, ठीक है। ABA accumulate in dormant seed, ABA कहाँ एक्यूमुलेट होगा, जो भी डॉर्मेंसी सीड में होगी वहां पे ABA का एक्यूमुलेशन होगा। ABA and senescence, ABA accelerate the leaf senescence, हमने आपको बताया था कि ये पॉजिटिव रेगुलेटर होता है ABA, ठीक है। ABA क्या होता है, पॉजिटिव रेगुलेटर होता है लीफ सेनेसेंस के लिए। इंडिपेंडेंट ऑफ इथाइलिन, जैसे कि हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में देखा था कि इथाइलिन जब ये एब्सिजन करता है तो उस, या लीफ सेनेसेंस, तो उसमें auxin का हमने रोल आपको बताया था। यहाँ पे क्या है कि ये बोल रहा है कि ABA एसेलरेट करता है लीफ सेनेसेंस को, इंडिपेंडेंट ऑफ इथाइलिन से इसका कोई मतलब नहीं होता, ये अपने आप में लीफ को आ, क्या करता है, सेनेसाइज करता है। And abscission of leaf, flower, fruits, ये सब किसका किसका एब्सिजन करा सकता है, लीफ, फ्लावर, फ्रूट्स का। It promotes callus tissue development at abscission zone of petioles. तो ये क्या करता है कि जो प्रमोट करता है कैलस टिश्यू को कि वो डेवलप करे एब्सिजन जोन पेट्यूल में। स्टोमेटा क्लोजर में हमने आपको पूरी इसकी मैकेनिज्म बता दी कि किस तरीके से स्टोमेटा क्लोज में आ, काम करता है, और इसको इसीलिए ABA is involve in stomata closing and inhibit opening. Increase content of ABA favours stomata close, thereby reducing transpiration rate. जब स्टोमेटा क्लोज हो जाएगा तो ट्रांसपिरेशन रेट ऑटोमेटिक कम हो जाएगा। Hence act as good anti transpirant. तो इसको क्या कहा जाता है, गुड एंटी ट्रांसपेरेंट, क्योंकि इसकी वजह से ट्रांसपिरेशन रेट घट जाएगा। तो इट इज स्ट्रेस हार्मोन, इसको हम लोग स्ट्रेस हार्मोन भी कहते हैं ABA को, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, रूट एंड शूट ग्रोथ, ठीक। तो रूट एंड शूट ग्रोथ में देखें तो रूट एंड शूट ग्रोथ में हम लोग क्या देख रहे हैं कि ABA promote root growth and inhibit shoot growth at low water potential. जब वाटर पोटेंशियल लो है, अब देखिए कि वाटर पोटें सपोज कि कोई स्ट्रेस आया, ठीक है, कोई स्ट्रेस आया, ये प्लांट है, इसमें कोई स्ट्रेस आ गया। अब जब स्ट्रेस इन्वायरमेंट में पानी कमी है तो यहाँ पे वाटर पोटेंशियल क्या है, लो है, ठीक है। जब लो वाटर पोटेंशियल है तो प्लांट को क्या करना चाहिए, प्लांट को ये करना चाहिए कि अपना शूट ग्रोथ कम करे, ठीक है, शूट ग्रोथ कम करे और रूट ग्रोथ ज़्यादा करे। जब ज़्यादा रूट ग्रोथ करेंगी तो फिर क्या होगा कि वो ज़्यादा पानी ले पाएंगी, भले ही कम है तो पानी ज़्यादा लेने की टेंडेंसी रखेंगी। तो जैसे आप देखिए कि जो प्लांट को आप थोड़े से वाटर स्ट्रेस में रखें तो उनके रूट बहुत लंबे हो जाते हैं, रूट उनके ज़्यादा ग्रो करते हैं शूट के कंपेरेटिवली। तो प्लांट की टेंडेंसी क्या होगी कि वो ज़्यादा से ज़्यादा पानी को ले पाए, क्योंकि वाटर पोटेंशियल कम है, पानी की कमी है। तो ABA क्या करता है, प्रमोट करता है रूट ग्रोथ को और इनहिबिट करता है शूट ग्रोथ को एट लो वाटर पोटेंशियल। जब पानी की कमी है तभी ऐसा करेगा, नॉर्मल कंडीशन में ऐसा कुछ नहीं करेगा। ABA promote desiccation tolerance in embryo. तो डेसिकेशन टॉलरेंस मतलब कि जब सीड ड्राइंग की तरफ जाता है तो वहाँ पे वो सीड को के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें होना चाहिए कि वो उस डेसिकेशन को टॉलरेट कर पाए। तो उस डेसिकेशन को टॉलरेट करने के लिए वो बहुत सारी ऐसी प्रोटीन को सिंथेसाइज करता है जो कि वो रिमूवल हुआ है वाटर को उसको टॉलरेट कर पाए। तो उसमें से जैसे होता है लेट एम्ब्रियोजेनेसिस, एबंडेंट प्रोटीन को सिंथेसाइज करना इन्वॉल्व, जो कि डेसिकेशन टॉलरेंस में इन्वॉल्व होती है। एल ई ए प्रोटीन और related family member can be induced by ABA treatment of either young embryo और वेजिटेटिव टिश्यू। तो अगर हम ABA से ट्रीटमेंट कर दें तो एल ई ए प्रोटीन बनने लगती है। Thus the synthesis of most LEA protein is under ABA control. ठीक है, तो ABA की वजह से ही एल ई ए प्रोटीन की सिंथेसिस होती है। ABA exhibit एग्जिबिट क्या कहिए, ABA इनहिबिट यहाँ पे लिख दीजिए तो ज़्यादा क्लियर होगा। ABA इनहिबिट विविपैरी, ठीक है, ABA इनहिबिट विविपैरी, विविपैरी हम बता चुके हैं आपको विविपैरी क्या होता है। विविपैरी होता है प्रिकॉशियस जर्मिनेशन, जिसमें क्या होता है कि प्लांट अटैच, प्लांट से सीड अटैच है और सीड मदर प्लांट से अटैच रहते रहते ही क्या करे, दूसरा प्लांट बना ले, तो उसको कहते हैं विविपैरस जर्मिनेशन। तो इस जर्मिनेशन को कौन इनहिबिट करता है, ABA इनहिबिट करता है। ABA show hydraulic conductivity. Hydraulic conductivity का मतलब कि जब वाटर पोटेंशियल लो होता है, मतलब सपोज कोई स्ट्रेस आया और एनवायरनमेंट में वाटर पोटेंशियल चेंज हो रहा है, तो उसका सिग्नल प्लांट, जैसे सपोज ये प्लांट है और ये रूट है, हम्म, तो उसका सिग्नल यहाँ ऊपर पहुँचाना, क्योंकि जब ऊपर पहुँचाएगा तो Stomata close होगा और, अ, ऑस्मो, अ, मतलब ऑस्मो प्रोटेक्टेंट बनेंगे। तो ABA क्या करता है, हाइड्रोलिक कंडक्टिविटी शो करता है। इसका मतलब क्या है कि जब वाटर पोटेंशियल का चेंजिंग इन्वायरमेंट बार-बार हो रहा है तो रूट से, रूट से वो सिग्नल लीफ में जाता है। वो किसकी वजह से जाता है, ABA की वजह से जाता है, जिससे कि वाटर को ये, आ, मतलब, आ, सिग्नल मिल जाता है कि अभी वाटर पोटेंशियल चेंज हो रहा है, कहीं कम हो रहा है या ज़्यादा हो रहा है, जो भी है, तो वो कौन देता है, वो उस, उस, उस मैकेनिज्म को कहा जाता है हाइड्रोलिक कंडक्टिविटी, ठीक है, जिसकी वजह से वाटर के, वाटर पोटेंशियल के चेंजिंग एनवायरनमेंट को सेंस कर पाए प्लांट, तो वो कौन कराता है, ABA कराता है। ABA प्रमोट रूट ग्रोथ, ये तो ऑलरेडी हो चुका है, root growth and inhibit shoot growth at low water potential, तो ये हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं। अभी, अ, ऑलमोस्ट सभी फंक्शन हो गए हैं इसमें।